इलेक्शन रूम की ओर हमारे सहयोगी प्रीति बिष्ट Shamli सीट के सियासी गुणा भाग से आपको रूबरू कराएँगे।
जी शुक्रिया। तो स्वागत है आप सभी का इलेक्शन रूम में और मैं हूं प्रीति बिष्ट। 11 तारीख को राज्य के 15 जिलों की जनता तिहत्तर विधानसभा सीटों के लिए अपने मताधिकार का प्रयोग करेगी। तो samachar plus आपके लिए लेकर आया है 15 जिलों की इन सभी विधानसभा सीटों का लेखा जोखा। samachar plus आपको बताएगा कि किस किस सीट से कौन कौन से प्रत्याशी मैदान में है, किसके बीच में है कड़ा मुकाबला और किसका यहां पर सियासी सफर अब तक का कैसा रहा है। तो आइए बात करेंगे Shamli जिले की तीन विधानसभा सीटों की। तो Shamli की तीन विधानसभा सीट है Kairana, इसके अलावा Thana Bhawan और Shamli शहर। तो सबसे पहले Kairana की बात करते हैं तो ये है Kairana के रण के महारथी, जहां से इस वक्त Samajwadi Party के नाहिद हसन विधायक हैं। फिलहाल प्रत्याशियों की बात करें तो BJP ने यहां पर टिकट दिया मृगांका सिंह को, जबकि BSP से दिवाकर कश्यप है और नाहिद हसन जो अपनी कुर्सी बचाएंगे Samajwadi Party के टिकट से, और वहीं आरएलडी से अनिल चौहान मैदान में है। और आइए अब एक एक प्रत्याशी का आपको लेखा जोखा बताते हैं। मृगांका सिंह अपने पिता हुकुम सिंह की सियासी विरासत को आगे बढ़ा रही हैं, जो इस वक्त BJP से सांसद भी हैं। तो ऐसे में एक बहुत बड़ी चुनौती होगी कि जिनके पिता सात बार यहां से विधायक रहे हैं, ऐसे में बेटी जीत कर इस कुर्सी को बचा ले जाए या यूं कहे कि Samajwadi Party से छीन ले। और अब बात करते हैं दिवाकर कश्यप की, तो बहुजन समाज पार्टी के टिकट से दिवाकर कश्यप मैदान में उतरे हैं। इससे पहले भी कोशिश उन्होंने की थी, हालांकि हार का सामना इन्हें करना पड़ा था। वहीं नाहिद हसन की बात करें तो इनके लिए जंग यहां पर कुर्सी को हथियाने की नहीं बल्कि कुर्सी को बचाने की है, अपने पिता की विरासत को आगे बढ़ाने की है। अगर नाहिद हसन के परिवार की हम बात करें तो सियासत से काफी लंबा इनका वास्ता रहा है। इनके पिता मुनव्वर हसन दो बार इसी सीट से विधायक रहे हैं। इनके अलावा यहां पर आप ये भी देखिए कि अब दूसरी पीढ़ी आमने सामने, जी हां, इससे पहले हुकुम सिंह को हराया था नाहिद हसन के पिता ने, तो अब जिन दो पिताओं के बीच में यहां पर लड़ाई थी, अब उनकी उनकी जो संतानें हैं, उनकी जो अब यहां पर बच्चे हैं वो आपस में लड़ेंगे। और वहीं अनिल चौहान आरएलडी के टिकट से चुनाव के मैदान में है। और Shamli की अगली सीट है Thana Bhawan और ये रहे यहाँ के महारथी सुरेश राणा, जिनका नाम आपको उस वक्त ज्यादा सुनाई दिया जब मुजफ्फरनगर दंगे हुए, विवादित बयान दिए थे और अभी फिलहाल यहां से विधायक हैं। तो सुरेश राणा को BJP ने एक बार फिर से टिकट दिया है। तमाम विवादों के बाद अब्दुल वारिस BSP से मैदान में हैं और सुधीर पवार Samajwadi Party से, जबकि जावेद राव आरएलडी से मैदान में हैं। तो सुरेश राणा के बारे में हमने आपको बताया, विवादों से ज्यादा नाता रहा, अपने काम के लिए नहीं बल्कि विवादों की वजह से ये ज्यादा चर्चा में आए। जबकि अब्दुल वारिस की हम बात करें तो इनके पिता इस सीट से विधायक रह चुके हैं और मुख्य मुकाबला भी जो प्रत्याशी आपको नजर आ रहे हैं यानी कि सुरेश राणा और अब्दुल वारिस के बीच में है। और अब इस जिले की तीसरी और आखिरी सीट है Shamli शहर, तो यहां से ये रहे प्रत्याशी तेजेंद्र निर्वाल जो BJP के टिकट पर मैदान में उतर रहे हैं और काफी लंबे समय से जुड़े हुए हैं। वहीं मोहम्मद इस्लाम जो BSP के टिकट पर मैदान में है। पंकज मलिक की बात करें तो इन्हें Congress ने मैदान में उतारा है, तो जाहिर सी बात है यहां से Samajwadi Party ने अपना कोई भी प्रत्याशी नहीं उतारा है क्योंकि गठबंधन है और ये सिटिंग एमएलए यहाँ पर, तो जिनकी जीत की गुंजाइश जितनी जाता है उन्हें टिकट दिया गया है।